UBB NEWS में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ हैं विमल कुमार छीपा जी। इनको जो है लोक जनशक्ति पार्टी से राजस्थान किसान प्रकोष्ठ का अध्यक्ष बनाया गया है। आइए इनसे जानते हैं, बात करते हैं। विमल जी, बहुत बहुत बधाई आपको, आपको जो है किसान प्रकोष्ठ का अध्यक्ष बनाया गया है लोक जनशक्ति पार्टी से। इस पर आपको क्या कहना है?
सर देखिए, सबसे पहले तो मैं अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष केंद्रीय श्री रामविलास जी पासवान जी का धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे आशीर्वाद के रूप में राजस्थान किसान प्रकोष्ठ का अध्यक्ष बनाने की कृपा की है।
जी।
साथ ही श्री चिराग जी पासवान जी का, अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष किसान प्रकोष्ठ गुप्तेश्वर जी राय का आभार प्रकट करता हूँ, जिन्होंने मुझे नियुक्त नियुक्ति पत्र दिया।
जी। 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 जी।
साथ ही दिलीप जी वाल्मीकि जी, राष्ट्रीय प्रवक्ता का जिन्होंने मुझे आशीर्वाद दिया और जिनके माध्यम धनोज कुमार जी के माध्यम से मैं यहाँ पहुँचा हूँ, उनका हार्दिक अभिनंदन धन्यवाद करता हूँ।
जी। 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 अब आप जो है आपको अध्यक्ष बनाया गया है, चुनौतियां कितनी है? लोक जनशक्ति पार्टी में आप आ गए हैं, अलायंस में आ गए हैं, कहीं ना कहीं राजस्थान में जो है बीजेपी की सरकार है, किस तरह से समस्याओं का निदान करेंगे लोगों?
सर मैं ये नहीं कहना चाहता हूँ कि बीजेपी से, कांग्रेस से, किसी और पार्टी से कोई आदमी खुश है। आदमी हर तरीके से आज के दौर परेशान है।
जी।
किसान अपनी जगह परेशान हो रहा है और इसमें बिजनेसमैन जो पैसे वाला है उसको कोई परेशानी नहीं। मिडिल क्लास के जो लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है।
जी। जी।
महंगाई को लेके हमारे यहाँ, जहाँ मैं लोकल में बता रहा हूँ, जहाँ मेरा लोकल एमएलए है वहीं की मैं बात करता हूँ, वहाँ पे क्या है, हॉस्पिटल में बहुत सारी समस्याएं हैं, डॉक्टर टाइम पर नहीं मिलते हैं, बसों में भी कुछ परेशानियाँ हैं, ट्रेनों में भी परेशानियाँ हैं।
जी। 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 जी।
तो ये जो सारी परेशानियाँ हैं, मैं आज इस पार्टी से जुड़ा हूँ तो मैं चाहूँगा मंत्री जी तक सारी समस्याएं पहुँचाऊँ और मेरा उनसे निवेदन ही है कि मैं उनके साथ जुड़ा हूँ तो कि ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी से जल्दी जितना हो इन लोगों की समस्याओं को दूर कराने का कष्ट करा मैं।
जी। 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 विमल जी, आज से पहले जो है आप लोगों की समस्या जो है कैसे उनकी परेशानियां जो दूर करते थे, उनकी हेल्प करते थे, किस प्रकार से उनकी परेशानियों को देखते थे?
सर जैसा कि है कि मेरा चित्तौड़ में एक समाज सेवी के रूप में काम किया है मैंने, समथिंग दो सालों से मैं यही कर रहा हूँ सोशल वर्किंग।
जी।
तो कोई भी परेशानी आती थी, जो गरीब बच्चा भी मुझे कि मिल जाता था, लगता है अपने को सही है तो उसकी उस तरीके से हेल्प करता था।
जी।
कोई रास्ते में पैदल जा रहा हूँ मैं या गाड़ी पे जा रहा हूँ, उसको कहीं छोड़ना, अधि मतलब बहुत सी समस्याएं आती है, उनका मैंने मेरे हिसाब से किया है।
जी। जी।
उसका ब्यौरा मैंने मतलब मुँह से क्या बोलूँ, पर सबकी समस्या का समाधान अपन ने किया है।
जी। जी। तो विमल जी, अब आप लोक जनशक्ति पार्टी में आ गए हैं, तो किस तरह से 2019 आ रहा है, किस तरह से जो है टीम के साथ काम करोगे?
जी। जी। सर।
कहीं ना कहीं बीजेपी जो अलायंस है और आप बीजेपी में आ गए हैं, तो अब आप कैसे काम करेंगे?
जी। जी।
टीम बनाएंगे, जिला प्रमुख बनाएंगे, जिला अध्यक्ष बनाएंगे, क्या करेंगे आप?
मैं सर अभी मेरी जो इस पार्टी से जुड़ने के बाद जो मैंने जो प्लानिंग कर रखी थी उसके विषय में बात करता हूँ। सारी जगह पे मैं जो मेरे छत्तीस ही ज़िले हैं उनके यहाँ मेरे साथियों को, जो मेरे प्रचारक साथ में हैं, जो मेरे से जुड़े हुए हैं, सबको ले आके पूरा पार्टी का प्रचार करूँगा।
जी। जी। जी।
पार्टी की नियुक्ति के बारे में सबको मैं बताऊँगा।
जी।
उनके बाद जो मेरे से हो सकेगा आगे से जो भी मुझे इनसे हेल्प चाहिए कि मैं मंत्री जी से लूँगा और सभी जगह पार्टी का पूरा प्रचार प्रसार करूँगा।
देखिए विमल जी, राज, राजस्थान में जो है किसान जो है बहुत परेशान है, और बड़ी एक चुनौती है, कहीं ना कहीं जो दूसरी पार्टियां हैं वो भी उनकी मदद करती आई है, लेकिन कहीं ना कहीं परेशानियां बहुत हैं।
जी।
किसानों की समस्या को कैसे देखेंगे आप?
सर, किसानों की समस्या को लेके ही मैंने ये चीज़ ज्वाइन करी है, जो मुझे यहाँ से दिया गया है इन्होंने।
जी।
तो मैं किसी पार्टी का नाम नहीं लूँगा, मैं नहीं बीजेपी नहीं कांग्रेस की बात, मैं आज जुड़ा हूँ लोक जनशक्ति पार्टी से, किसान प्रकोष्ठ का जो मुझे अध्यक्ष बनाया राजस्थान का।
जी। जी।
इसी बात को लेके मैं कहना चाहता हूँ किसानों को जो भी तकलीफें आ रही थी वो मंत्री जी तक पहुँचाऊँगा।
जी।
वहाँ से मैं यही चाहूँगा जितना जल्दी हो सके किसानों को हेल्प मिले।
जी। किस किस तरह की परेशानियां किसानों को रही हैं, जैसे बिजली की समस्या, बीज की समस्या, लोन की समस्या, क्या समस्याएं रही हैं?
सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा लोग लोन से मर रहे हैं।
जी।
कर्ज मुक्ति की जो बातें हैं वो प्रॉपर उनको नहीं हो पाई है आज तक।
जी। जी।
जो भी जिसने बोला है, पर्टिकुलर नाम किसी का नहीं लूँगा, कर्ज मुक्ति से परेशान है, कर्ज उसका माफ़ नहीं हो रहा है।
जी। जी। जी।
सेकंड, गांव में बिजली नहीं है, शौचालयों की परेशानी है।
जी। जी।
तो जो भी परेशानियाँ जैसे जैसे आएगी तो मैं उनको मंत्री जी पहुँचा के उनको।
जी। अब मैं लास्ट सवाल ले लेता हूँ विपुल जी आपसे। अब 2019 आ रहा है और 2019 में राजस्थान में आप किसको देखना चाहते हैं?
जी। मैं नरेंद्र मोदी जी को देखना चाहता हूँ।
जी।
जी।
जो उनकी योजना है वहां तक पहुंच रही है?
हाँ जी।
बिल्कुल पहुंच रही है। तो ये थे हमारे साथ में विमल कुमार छीपा जी, किसान प्रकोष्ठ राजस्थान किसान प्रकोष्ठ है उसके ये अध्यक्ष बने हैं और इन्होंने इनसे हमने बात की है और आज से इन्होंने लोक जनशक्ति पार्टी की इन्होंने जंग जो है वो लड़नी जो है शुरू कर दी है। आज से इन्होंने कहा है कि मैं वादा करता हूं लोक जनशक्ति पार्टी के साथ मिलकर अलायंस के साथ जो है आने वाले दिनों में प्रधानमंत्री मोदी जी का हाथ पक्का करूंगा। 2019 में प्रधानमंत्री मोदी जी को मैं पीएम देखना चाहता हूं। कैमरामैन जगदीश के साथ मैं नवल हंस, UBB NEWS, नई दिल्ली।